हेलो बच्चों, नमस्कार। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि इस समय हम प्रतिदिन आप लोगों को उत्तर प्रदेश विद्याज्ञान मुख्य परीक्षा की तैयारी हेतु क्वेश्चंस भेजते रहते हैं। आज हमारा हिंदी का टॉपिक है। आपको एक एक टॉपिक को बहुत अच्छे ढंग से पढ़ना है, क्योंकि असफल होने के लिए एक नंबर ही काफ़ी होता है। बहुत से बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने एक नंबर से प्री प्री परीक्षा नहीं क्वालिफाई की और आज वो बाहर हैं। तो इसलिए एक एक नंबर आपको सजोना है और एक एक चीज़ आपको बहुत मजबूती से रखना है, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि आपको पाँच हज़ार में से दो से ढाई सौ बच्चे चुने जाना है तो आपको कैसे करना है। तो आइए फटाफट शुरू कर लेते हैं आज का ये वीडियो और देखते हैं कि हिंदी के ग्रामर के कैसे प्रश्न आ सकते हैं और उसी के साथ साथ हम एक लेंगे यहाँ पर गद्यांश भी। तो यहाँ पर जो सबसे पहला प्रश्न है वो आप यहाँ पर देख रहे होंगे, संज्ञा के कितने भेद होते हैं? छः, पाँच, आठ या फिर तीन। अगर आपने सही ढंग से पढ़ा है तो ये संज्ञा के बच्चों पांच भेद होते हैं, जैसे व्यक्तिवाचक संज्ञा है, जातिवाचक संज्ञा है, समूहवाचक संज्ञा है, द्रव्यवाचक संज्ञा है, भाववाचक संज्ञा है। इनके क्या-क्या परिभाषा है, इनमें कौन-कौन से उदाहरण हैं, ये भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है बल्ला का बहुवचन है, यानी बल्ला का बहुवचन क्या है? बल्ले है, बल्लों है, कुछ बल्ले या इनमें से कोई नहीं। तो बल्ला का बल्ले होता है बच्चों। अगला है रामचरितमानस किसके द्वारा लिखा गया? वाल्मीकि, व्यास, तुलसीदास या फिर प्रेमचंद। बिल्कुल सही आपको मालूम होगा रामचरितमानस की जो है रचना तुलसीदास ने की है और जो वाल्मीकि है उन्होंने रामायण की रचना की। तो आपको बहुत याद रखना, रामचरित मानस और रामायण में बहुत अंतर है। आम का तत्सम रूप क्या है? तो आम का आम्र है, आमी है, आमे है, आम है, तो उसका आम्र है, ऑप्शन ए वाला बिल्कुल सही है। सूर्य का पर्यायवाची क्या है? कनक है, दिनकर है, कंचन है, सुवर्ण है। और अगर आप ऑप्शन चुनते हैं बी दिनकर तो आप बिल्कुल सही हैं। अगला है सूरदास किसके उपासक थे? राम के, गणेश के, विष्णु के या फिर कृष्ण के। तो सूरदास के जो भी पद लिखे गए हैं वो सब कृष्ण से संबंधित हैं, इसलिए ऑप्शन डी होगा। कृष्ण का जन्म कहाँ हुआ था? मथुरा में, गोकुल में, बरसाना में, नंदगांव में। तो ये आपको मालूम होना चाहिए जो श्री कृष्ण जी थे वो मथुरा में पैदा हुए थे। अगला है कठोर शब्द का विलोम उत्तम होगा, उपेक्षा होगा, कोमल होगा या सरल होगा। क्योंकि यहाँ कठोर पूछा जा रहा है तो कठोर का उल्टा क्या होता है बच्चों? कोमल होता है। यहाँ से ऑप्शन सी सही होगा। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर।
अगला प्रश्न है, इसमें शुद्ध शब्द है। अध्याय तो पहला ही देखिए गलत है तो यही हो गया। अतिथि सही लिखा है, अलौकिक सही लिखा, अधीन भी सही लिखा है। अगला है कि प्रश्न 10 से 14 तक नीचे दिए गए गद्यांशों को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर आपको देने हैं। तो मैं गद्यांश आपको पढ़ देता हूं जिससे आप इसे पढ़ करके आंसर मिल सके, क्योंकि आपके सामने स्क्रीन भी रुक सके। देखिए, संसार में सर्वप्रथम शिक्षा का विकास मिस्र में हुआ। प्राचीन समय में पुरोहित मिस्र के बच्चों को मंदिरों में शिक्षा देते थे। सरकार शिक्षा के विकास के लिए आर्थिक सहायता प्रदान करती थी। सरकारी विद्यालयों में गणित, इतिहास, ज्योतिष, धर्म, राजनीति, भूगोल व खगोल शास्त्र के विषय के रूप में पढ़ाए जाते थे। ये आपको याद रखना, आगे प्रश्न आ सकता है। मुख्य रूप से दी जाती थी। प्राचीन मिस्र में विज्ञान की शिक्षा के लिए प्रयोगशालाओं की भी व्यवस्था थी। मिस्रवासी वनस्पति, गोंद, काजल और पानी का गाढ़ा घोल बनाकर उसकी स्याही का प्रयोग किया करते थे। वे सरकंडे की कलम प्रयुक्त करते थे। इसके अलावा प्राचीन मिस्र में विज्ञान, गणित, धर्म और आयुर्वेद के क्षेत्र में भी अनेक पुस्तकें लिखी गई, परंतु इस काल में नाट्य शास्त्र का विकास नहीं हुआ था। मिस्रवासियों को ज्योतिष शास्त्र का विशेष ज्ञान था। विश्व के इतिहास में पहला पंचांग बनाने का श्रेय मिस्रवासियों को ही है। धूप घड़ी का भी आविष्कार मिस्रवासियों ने किया है। अब पूछ रहा है मिस्रवासियों को श्रेय प्राप्त होता है, मतलब कौन सा श्रेय जो है प्राप्त। विश्व में पहला छापा खाना बातें नहीं हुई, विश्व का पहला पंचांग अभी आपने देखा बनाने का, तो ये दूसरा वाला ही सही हो गया। पहली पुस्तक के नहीं आ रहा, ना नगर पालिका की भी बात नहीं की गई है। अगला देखिए प्रश्न है, प्राचीन मिस्र में किसका विकास नहीं हुआ। तो अगर आप पीछे जाएंगे तो वहाँ पर देखेंगे उन्होंने नाट्यशास्त्र बोला था, वहाँ पर विकास नहीं हुआ था। बाकी खगोल है, ज्योतिष शास्त्र है, आयुर्वेद, इन सब का विकास हो चुका था। तो यहाँ से ऑप्शन ए वाला अलग हो जाएगा। अगला पूछा गया है मिस्रवासी काजल का प्रयोग किसके लिए करते थे? कपड़ों की रंगाई के लिए, स्याही के लिए, रंगने के, रंग बनाने के लिए या फिर आंखों में लगाने के लिए। अभी अभी उसने बताया था जब कि इन सब का मिश्रण करके वहाँ पर स्याही बनाते थे जिससे वो लिखा करते थे, यानी ऑप्शन बी वाला सही होगा। अगला है मिस्रवासियों को विशेष ज्ञान था, तो मिस्रवासी आखिर कर किस चीज़ का सबसे अधिक ज्ञान रखते थे? तो उन्होंने बताया था नाट्यशास्त्र का था नहीं, गणित का दिखाया नहीं है, लेकिन उन्होंने लिखा है खगोल शास्त्र का उनको बहुत अच्छा ज्ञान था। चौदहवां है प्राचीन मिस्र में पुरोहित बच्चों को किस स्थान पर पढ़ाते थे? मंदिरों में, मस्जिदों में, विद्यालयों में या फिर मदरसों में। तो उस समय जो थे कौन चीज़ थे ये आपको मालूम होना चाहिए। उस समय उन्होंने लिखा था कि मंदिरों में वो शिक्षा दिया करते थे और इसकी जो व्यवस्था है, जो उसका खर्चा है, वो गवर्नमेंट से लिया करते थे। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। नाला शब्द का स्त्री लिंग है, नदी, नाली, नाले, नली, तो यहाँ पर नदी होगा, तो यहाँ पर पंद्रह का जो है नाली, नहीं, नाला है तो इसका नाली होगा, यानी ऑप्शन बी वाला सही होगा। निम्नलिखित वाक्य में कर्म है वह चाय पीता है, तो चाय पीता है में कर्म कौन सा होगा वो आपको लिखना है, पीता है वह या चाय या फिर है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा चाय। तो यहाँ से ऑप्शन सी वाला सही है। मैं अगले प्रश्न की बात करता हूँ सत्रह, मध्यम पुरुषवाचक का उदाहरण है आपका, मेरे, हमारी, आपको। तो आप इसका अगर सही आंसर लगाते हैं आपका, तो आपका आंसर बिल्कुल सही होगा। अगर मैं अगले प्रश्न की बात करता हूं तो अगला प्रश्न है निम्नलिखित वाक्य में किस प्रकार का विशेषण मेज पर तीन कलमें हैं, तो यहाँ पर किस प्रकार का जो विशेषण का प्रयोग किया गया है, गुणवाचक, संख्यावाचक, परिणाम, परिमाण, परिमाणवाचक या इनमें से कोई नहीं। चूंकि यहाँ देखिए तीन ये संख्यावाचक है तो यहाँ से ऑप्शन बी की बी ही सही होगा। चलिए अगला प्रश्न, निम्नलिखित वाक्यों में क्रिया शब्द है, यानी वह टोकरी में सब्जी लाता है, तो आपको यहाँ पर सिर्फ ये बताता, बताना है कि यहाँ पर क्रिया शब्द कौन सा है। टोकरी है, हो ही नहीं सकता। अब सब्जी ये भी नहीं हो सकता, मैं तो हो ही नहीं सकता। लाता है, इसका मतलब लाना, लाना जो है ये क्या है, हमारी क्रिया शब्द है, तो यहाँ से ऑप्शन बी सही होगा। चलिए लास्ट क्वेश्चन देखते हैं कौन सा है। देखिए लास्ट प्रश्न आपसे पूछ रहा है निषेधवाचक वाक्य का उदाहरण है, यानी निगेटिव वाक्य कौन सा है। राकेश नहीं पढ़ता है, तुम अलीगढ़ गए, चाय पीजिए या कप है। बहुत आसान सा था, निगेटिव की बात करी जा रही तो इसमें है राकेश नहीं पढ़ता है, तो ये जो है वो निषेधवाचक वाक्य है, तो यहाँ से ऑप्शन ए वाला सही होगा। तो कुल मिला के आज के ये बीस प्रश्न थे। संभवतः ये हमारे बीसों प्रश्न आपको जरूर पसंद आए होंगे। अगर ये प्रश्न पसंद आए हैं तो कृपया आप हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए, और अगर यहाँ तक आप आए हैं और इस प्रकार के वीडियो चाहते हैं तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन भी दबा दीजिएगा, जिससे इस प्रकार की वीडियो आपको सदैव सबसे पहले मिल सके। जय हिंद, वंदे मातरम। फिर मिलता हूँ आपको एक नई वीडियो के साथ।